मैं भारत को भारतियता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ और एसी तुलसी के जैसी ही एक बहुत अच्छी चीज है पोदीना वो भी बने तो गमले में कर लो गर लो और इन दोनों से बराबर ही अच्छी एक चीज है अलो विरा गवार पाठा जरूर रखो अपने घर गवार पाठे का रस अद्बूत काम करता है त्वचा की वीमारियों में काम करता है पेट साफ करने में काम आता है कान में कितना भैंकर दर्द हो ग्वार पाठे का रस थोड़ा गरम करके एक ही बून टपकाओ तीन सेकंड में दर्द खतम कर देता विदिन थ्री सेकंड्स इंजेक्शन से भी तेज गती से काम करता है किसी इस्तुरी और पुरुष को नपुन सकता की शिकायत हो ग्वार पाठा बिल्कुल ठीक कर देता है complete cure करता है शरीर को ताकत बढ़ानी हो बहुत कमजोरी लग रही हो तो ग्वार पाठा अद्मुत काम करता है बाल बहुत जड़ते हो गुच्छे के गुच्छे निकलते हो ग्वार पाठे का रस बाल में लगाओ जैसे तेल लगाते हैं गंटे के बाद धोलो तो बाल जड़ना बंद करा देता है बाल ज़्यादा काली रखने है तो ग्वार पाठा सकता में एक दिल लगाते ही रहो रस के रूप में अद्मुत काम करता है आँखों की रोशणी बढ़ानी हो तो ग्वार पाठे को इस्तेमाल कर सकते है पीने के रूप में ले सकते है बच्चों को फोड़े फूंसियां बहुत होती है एक एक चमच ग्वार पाठे का रस तीन चार दिन पिला दो तो सब फोड़े फुनसिया होना बन गर्वियों में घमोरियां बहुत हो जाती है तो गौार पाटे का इस्तेमाल कर सकते है मनुश्यों में पुर्षों को एक बहुत खराब बीमारी होती है उसको बारवर सिचिंग कहते है दाड़ी बनाओ ना उसके बाद लाल लाल फुनसिया हो जाती है उनको बोलो के गौार पाटे कल रस लगा के फिर शेविंग करें तो कभी ये तकलीफ नहीं आती बहुत अच्छी दवाएं घर में हैं आप लगा सकते हैं घर में भी हो सकता है खेतों में भी हो सकता है एक दिन मैंने ये सब गिना तो एक सो आठ दवाएं हमारे रसोई में हैं एक सो आठ और इनसे हर बीमारी ठीक हो सकती है कहीं घर के बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है और मैं तो सब को चिला चिला के कहता हूँ कि आप बीमारी से नहीं डॉक्टर से बचो बीमारी खतरनाक नहीं है डॉक्टर खतरना एक बीमारी से दूसरे में फसाएंगे दूसरे से आपको तीसरे में ले जाएंगे ठीक ही नहीं होने देंगे और आजकल डॉक्टर जो दवाएं आपको खिलाते हैं न वो दवा अपनी मा वेहन को कभी नहीं खिला सकते हैं ऐसी दवाएं आपको खिला लेते हैं जिन दवाओं पर कोई clinical trials नहीं हुए हैं जिन दवाओं को किसी ने approve भी नहीं किया हैं उनको धडले से prescribe करते हैं क्योंकि commission मिलता है और ये commission खोरी इतना बढ़ गया है कि अब अच्छा डॉक्टर चिराग लेके ढूंड़ने निकलो तो कोई एक मिले मुश्किल से एक मिले इसलिए आप इनसे अगर बचे रहें तो आपकी जिन्दगी बहुत स्वरक्षित रहने वाई है दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक, कमेंट और शेयर करें और हां हमारा android एप डाउनलोड करना ना भूले